Hello everyone, this is KANISHK JAIN. Alpha Plus Classes में आपका हार्दिक स्वागत है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो को देख सकें। स्टार्ट करते हैं हम exercise 7.4 क्वेश्चन नंबर 1। इसमें कहा है कि दर्शाइए कि समकोण त्रिभुज में कर्ण सबसे बड़ी भुजा सबसे लंबी भुजा होती है। तो आपको ये इसमें प्रूफ करना है। तो सबसे पहले हम एक समकोण त्रिभुज ले लेते हैं। ये हमने ड्रॉ कर लिया है, बना लिया है आपका एक समकोण त्रिभुज। इसको हम नाम दे देते हैं ए, ये बी और ये सी, जिसमें हम यहाँ पे कोण बी जो है ये 90 डिग्री हो जाएगा आपका समकोण बनाने वाला कोण। और उसके बाद आप जानते हैं कि ये जो 90 डिग्री है इसके सामने वाली जो भुजा होती है ये क्या होती है आपकी कर्ण होती है। इसको बता देते हैं ये कर्ण है। अब आपको ये बताना है इसमें कि समकोण त्रिभुज में जो कर्ण है, मीन्स ये जो AC है वो सबसे बड़ी भुजा है, मतलब वो AC AB से भी बड़ी है और AC जो है वो BC से भी बड़ी है। ये आपको सिद्ध करना है। तो सबसे पहले हम इसमें लिख लेते हैं, दिया है त्रिभुज ए, समकोण त्रिभुज ABC, फिर उसमें बता देते हैं जिसमें कोण बी समकोण है, जिसमें कोण बी समकोण है मतलब 90 डिग्री का हो गया आपका, और AC आपकी कर्ण है तथा AC कर्ण है। ये आपको दिया है। अब सिद्ध करना है वो लिख लेते हैं हम यहाँ पे, सिद्ध करना है। देखिए आपको सिद्ध क्या करना है कि जो AC है वो क्या है, सबसे मतलब कर्ण जो AC है वो सबसे बड़ी भुजा आपको सिद्ध करनी है। तो यहां पे क्या होगा कि जो AC होगी, AC ये क्या होगी, बड़ी होगी AB से, AC बड़ी होगी AB से, और AC जो होगी वो आपकी बड़ी होगी BC से, ग्रेटर देन BC। ये आपको सिद्ध करना है। अर्थात कर्ण AC सबसे लंबी भुजा है, सबसे लंबी भुजा है। ये आपको यहाँ पे सिद्ध करना है। अब इसका प्रूफ देखते हैं, प्रमाण कैसे हम इसको सिद्ध करते हैं। हम इसमें देखते हैं कि समकोण त्रिभुज ABC में, समकोण त्रिभुज ABC में देखिए यहां पर आप देखिए कोण बी क्या है, कोण बी समकोण है और दो अन्य क्या है, न्यून कोण है। मतलब कोण बी समकोण और कोण ए तथा कोण सी जो है ये क्या है, न्यून कोण है, न्यून कोण है। अब आप देखिए जब ये 90 डिग्री है तो इसका मतलब ये जो दो कोण होंगे, ये वाला कोण प्लस ये वाला कोण, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों को 180 होता है। अगर ये 90 है तो ये दोनों कोणों का योग जो होगा वो मिलकर 90 आएगा। मतलब अगर एक कोण की बात करें भाई, कोण ए प्लस कोण सी क्या होगा, वो 90 डिग्री आएगा, क्योंकि ये तो अकेला 90 हो गया और तीनों कोणों को 180 होता है। इसका मतलब इन दो कोणों का योग 90 होगा। अगर इनमें से एक कोण की बात करें, अगर ये कोण अगर सपोज करिए 20 डिग्री का भी हो गया कोण ए, तो ये 70 का होगा। मतलब जो है, मतलब कि हर एक कोण जो है, मतलब एक कोण जो है 90 से कम का ही आएगा, क्योंकि दो कोणों का जो योग ही जब 90 है तो इनमें से अगर एक कोण की बात करें वो 90 से कम तो आएगा ही आएगा, और 90 से कम के कोण को हम क्या कहते हैं, उसको हम न्यून कोण कहते हैं। इसका मतलब आपको यहाँ पे पता लग गया होगा कि यहाँ पे त्रिभुज ABC में अगर कोण भी समकोण है तो कोण ए और कोण सी क्या है, न्यून कोण है। अब हम बात करते हैं इसमें कोण बी, मतलब एक एक को लेकर चलेंगे कोण बी के साथ। चूंकि कोण बी समकोण है, समकोण तथा कोण ए न्यून कोण है। अब आप यहां पे देखिए जब कोण बी समकोण है और कोण ए न्यून कोण है तो आपको पता है समकोण क्या होता है 90 डिग्री और न्यून कोण 90 डिग्री से कम। इसका मतलब यहां से आपको क्या पता लगता है, इसलिए कि कोण बी क्या है, बड़ा है किससे, कोण सी से, ए से। यहां पे ए लेकर चलिए ना हम, तो कोण बी क्या है, बड़ा है कोण ए से। अब आप जानते हैं कि बड़े कोण के सम्मुख भुजा जो होती है वो क्या होती है, बड़ी होती है। बड़ा कोण कोण बी के सामने वाली भुजा क्या होगी, इसीलिए यहाँ पे कह सकते हैं कि जो कोण बी के सामने वाली भुजा AC ये बड़ी होगी, कोण ए इसके सामने की भुजा क्या हो गई आपकी BC, कि AC जो है वो बड़ी हो गई कोण ए के सामने की भुजा BC। और ब्रैकेट में इसका कारण जरूर देना है आपको, लिखना है कि बड़े कोण की सम्मुख भुजा बड़ी होती है।
अब जैसे हमने कोण बी के साथ अब कोण ए लेकर चले, इसी तरह से हम कोण बी के साथ अब क्या लेकर चलेंगे, कोण सी। हम देखते हैं यहाँ पे चूंकि कोण बी समकोण है तथा कोण सी जो है वो क्या है, न्यून कोण है। अब इससे आपको क्या पता लगता है, इसलिए कि जो कोण बी होगा वो बड़ा होगा किससे, कोण सी से, मतलब कोण बी ग्रेटर देन कोण सी। क्लियर है, क्योंकि ये 90 डिग्री और न्यून कोण क्या होता है, 90 से कम का होता है। अब बड़े कोण की सम्मुख भुजा, कोण बी के सम्मुख भुजा क्या होगी, AC होगी। तो कोण बी के सामने की भुजा AC, ये बड़ी होगी कोण सी, इसके सामने की भुजा क्या है, AB। तो यहां AC greater than हो गया AB। कैसे हुआ, क्योंकि बड़े कोण की सम्मुख भुजा बड़ी होती है। ये आपको लिखना होगा यहां पे भी कारण, बड़े कोण की सम्मुख भुजा बड़ी होती है। अब आपको पता लग गया, ये समीकरण इसको 1 कह दीजिए, समीकरण 2 कह दीजिए। अब 1 से क्या पता लग रहा कि AC is greater than BC समीकरण 1 से, और समीकरण 2 से AC is greater than AB। तो आपको यही सिद्ध करना था। यहां से आप कह सकते हो कि समीकरण 1 व 2 से क्या हुआ, AC is greater than AB और AC is greater than AC। इसलिए आप क्या कह सकते हो कि AC, जो कर्ण AC है वो समकोण त्रिभुज में क्या है, सबसे लंबी भुजा है। इसलिए AC समकोण त्रिभुज ABC में सबसे लंबी भुजा है, सबसे लंबी भुजा है। यहाँ पे AC, कर्ण AC लिख देना, इसलिए कर्ण AC समकोण त्रिभुज ABC में सबसे लंबी भुजा है। यही आपको प्रूफ करना था, यही करना था कि AC समकोण त्रिभुज में क्या है, सबसे लंबी भुजा है। इसमें कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.